बाजार में काशी की एक समोसे की दुकान थी। काशी बड़े सीधे और सरल स्वभाव के व्यक्ति थे। उनका एक बेटा भी था। दुकान के एक कोने पर काशी समोसे तलते रहते और दूसरे कोने पर उनका बेटा पैसे लेने देने का हिसाब करता था। दुकान के सामने एक बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी थी। कंपनी में दोपहर को जब लंच का समय होता तो कंपनी के लोग अक्सर काशी की दुकान पर समोसे खाने आते थे। हुआ यूं कि एक दिन कंपनी के मैनेजर महेंद्र बाबू समोसे खाने आए। खाते खाते महेंद्र बाबू को कुछ मजाक सुझा और वो काशी से बोले, भाई समोसे तो आप बहुत ही बढ़िया बनाते हो और दुकान भी आपकी काफ़ी अच्छी चलती है, लेकिन तुम्हें नहीं लगता कि ये समोसे बेचकर तुम अपना कीमती वक्त खराब कर रहे हो? अगर थोड़ा और पढ़ लेते, थोड़ी और मेहनत करते तो मेरी तरह कहीं मैनेजर होते और ऐशोआराम की जिंदगी जी रहे होते। काशी बेचारा सरल स्वभाव का आदमी था, वो बोला, मैनेजर साहब आपके और मेरे इस काम में बहुत बड़ा फर्क है। आगे काशी बोले, आपको याद होगा आज से करीब दस साल पहले आप इस कंपनी में एक जूनियर के पद पर आए थे। उन दिनों आपकी पगार दस हजार रुपये महीना थी। मेरे पास तब दुकान तो थी नहीं, तो मैं उन दिनों टोकरी में समोसे बेचा करता था और मेरी कमाई करीब एक हजार रुपये महीना थी। आज दस साल बाद आप मैनेजर बन गए और आपकी पगार है पचास हजार। मेरी अब अपनी दुकान है और मेरी कमाई है दो लाख प्रति माह। लेकिन चलिए, पैसा ही सब कुछ नहीं होता। आपने अपने जीवन में जो मेहनत की है वो आपके बेटे के काम नहीं आएगी, वो आपके मालिक के बच्चों के काम आएगी। जब मेरा बेटा बड़ा होगा तो वो मेरी दुकान को संभालेगा और उसे कोई संघर्ष नहीं करना पड़ेगा। मैंने मेहनत करके अपनी दुकान को बड़ा बनाया है और ये सब मेरे बेटे को मिलेगा, वो आराम से मेरा business आगे बढ़ाएगा। लेकिन आप तो अपने बेटे को सीधा मैनेजर पद पर नहीं बिठा सकते। आपके बेटे तो फिर से वही जूनियर पद से मेहनत करनी पड़ेगी जो आपने की है। आपकी मेहनत का उसे ज्यादा फायदा नहीं मिल पाएगा। झेपे से महेंद्र बाबू बिना कुछ बोले समोसे के पैसे देकर वापस कंपनी रवाना हो लिए। दोस्तों, इस कहानी में नौकरी और business की एक तर्कसंगत तुलना की गई है। हम ये नहीं कहते कि नौकरी करना बुरा है, दरअसल नौकरी भी अच्छी है और अच्छाई बुराई तो हर काम में होती है, लेकिन business नौकरी से कैसे उत्तम है ये बात इस कहानी में बताई गई है। ये कहानी बड़ी ही मनोरंजक है जो हर उम्र के लोगों को पसंद आएगी। तो चलिए कहानी पढ़ने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए और अपना कीमती कमेंट हमें लिखकर भेजिए। आपके कमेंट हमें और अच्छा लिखने को उत्साहित करते हैं।